हेई फ्रेंज कैसो आप लोग उम्मीद करता हो सब लोग ठीक हो आज मैं आप लोग को एक 12V का Bluetooth स्पिकर बना के दिखाऊंगा ये फ्रेंज आप 12V adapter, 12V transformer, 12V battery या फिर car पे भी यूज़ कर सकते हो बनामोल्ट से और फ्रेंज ये stairway सिस्टेम है देखिए मैं यहापर दो speaker का यूज़ किया हूँ एक है subwoofer speaker और एक है sound speaker और फ्रेंज इसका sound बहुत क्लियर और भारी और मीठा sound है एकदम हूम थेटर जैसा और इसको बनाना भी बहुत आसान है आप लोग वीडियो को शूर्स लेकिन तक धर गेते हो बहुत आसान इसे बना लोगे और देखिए मैंने यह आपर एक म्यूजिक लेवेल लाइट का यूज किया हूँ जो कि दिखने में बहुत अच्छा लगतर और मैंने यह लगा है दो पीस एक फिर उलंज के लिए मेन लुकं कम जर्था करने के लिए और लोटूथ को ब्लूटूथ स्पेकर के बाड़ी बनाने के लिए और मैह पर प्लास्टिक शीट, कुछ भी यूज़ कर सकते हो आपकी पास जो एवेलेबल हो अब वही यूज़ करना ठीक है फ्रेंस और मैंने मेरे जरुत की अनुषवार सब कुछ कट कर लिया हूँ कौन सा छेत किस्ति है यह आपको बात में समझ में आ जाएगा और यह सामने के लिए सामने का शीट है और यह दोनों हमारा दोनों साइट के सीट है दोनों साइट के लिए ठीक है और यह जो शीट है यह पीछे के लिए पीछे की साइट के लिए और यह दोनों शीट ऊपर और नीचे के लिए उपर नीचे की शीट है यह उसकी बात फ्रेंस आपको दो स्पीकर ले लेना और इसका वैलू देखिए फ्रेंस इसका वैलू कितना है यह फ्रेंस 6 ohms 10 watt का एक सब उफर है आप चाहों तो यह पर 4 ohms 15 watt यह पर 4 ohms 25 watt का भी यूज़ कर सकते हो और फ्रेंस यह एक sound speaker है जो की बहुत loudly sound निकलता है और इसका वैलू भी मैं आपको दिखा देता हूं ऐसा इस speaker लेना है और इसका वैलू है फ्रेंस फोरोम 10 watt आप यह पर फोरोम 15 watt भी यूज़ कर सकते हो ऐसा दो इस पीकर चाहिए पुसिल बाद फ्रेंस बेस बूस्टर सरकिट चाहिए इस साब बेस को बूस्ट भी कर सकते हो और बेस को कम ज़दा भी कर सकते हो और इसका मेकिंग व पुस्टर सरकिट को बॉड़ी की साथ एटाच कर दूँगा जो प्लास्टिक शीट है उसके साथ एटाच कर दूँगा और इस ऑन अफ सूच को भी मैं प्लास्टिक शीट पर एटाच कर दूँगा ओके फ्रेंस मैंने टाच कर दिया अब आपको ग्लू गन लेना पड़ेगा और हमारा सब उफर की सामने की साइट पर एक रावर का लेयर बनाना पड़ेगा अच्छे से नहीं तो रावर का लेय प्लास्टिक शीट के साथ देखिए मैंने लगा लिया फ्रेंस दोनों इस पिकर को मैंने सेम तरीके से लगा लिया बहुती अच्छे तरीके से बहुती टाइटली आपको इसको कसना पड़ेगा नहीं तो बात में noise क्रेयेट कर सकता है और फ्रेंस उसको बात आपको शुपर घुलू को आपको चारो जो स्कूर वहाँ पर दे देना है तो मैंने देदिया फ्रेंस अब फ्रेंस हमारा जो वायर है इनको सेट अप कर देना है बॉड़ी के साथ अच्छे से ताकि हीले डूले ना और भाई बाता देता हूँ मेरा हिंदी बहुत बेकार है यार हिंदी उतना अच्छा में भूल नहीं पाता हूँ मैं इसको धीरे-धीरे सुदारने की कोशिश कर रहा हूँ तो मैंने तार को सारा लगा दिया बॉड़ी पर और फ्रेंस यह एक म्यूजिक लेवल लाइट है इसको बहुत आसान है इसका वीडियो का लिंक पर मैं इस वीडियो की डिस्रिप्शन पर दे दूंगा आप इस व इस बोरी से ग्वी देदेना है साइड में सुपर ग्लु दे कि इसको आच्छे से चिपका लिए और इनका जो दोनों तार है उन दोनों तार को हमको जो साउंडे स्पियर है साउंड्य स्पिटिक त Îंट्र कर देना है इस फ्रेंस मैंने सोल्टरिंग कर दिया देख सक्तियोंग और हमारा जो बूस्टर सर्कित का घ्राउन्ड है। इस पॉन्टर Siroc Danny कड ग्राउन्ड को हमको इस पॉटर शिमिटर की इस पॉइंट पर स्ल्टरिंग अब जो साइट की दो प्लास्टिक हैं इन दोनों प्लास्टिक को हमको यहाँ पर एड़ाच कर देना है चिपका लेना है अच्छे से और फुटेज में आपको दिखान एक चिपकाना है और प्लास्टि कर दिया था देखिए मैंने यहाँ पर यूज प्लास्टिक शीट पर ताकि दुबारा ये ना चूटे आपको इसको अच्छे से एकडम चिपका लेड़ा है और क्या नहीं तो चूट सकता है और अब हमारा जो पीछे वाला साइट है उपर वाला इसको भी अच्छे से चिपका लेना है मेंदने सुपर गूलु से उसके बाद अपको 12V का संल्केट चाहिए होगा साइब ड्यसी जाकिट 12 इन्पूट देने कि लिए और बावमेल्ट स्मील अब ड्यादल को अब है यहां पर मैंने एंप्रीçon कर दिया देख सकते हो और यह दोनों पॉइंट फ्रेंट्स मेरा जो स्वीच है इस पेस्टी जम मैं आपको दिखाता हूँ पॉत Els targeting with based स्वीच की एक तरह दिकंट हो इस वहां पॉसिटिफ कर दीना है P मैंने सोल्टरिंग कर दिया आपको अच्छे से कर लेना है सोल्टरिंग सो यह दोनों तार हो गया 12 वोल्ट के लिए विट स्विच आप फ्रेंज यहापर मैंने एम्प्रिफियर यूज किया हूँ इसको बनाना बहुत आसान है ठीक है इसको बना लेज़ेगा और यहापर आपको एक अच्छी कॉलिटी का हीट सिंक लगाना है नहीं तो आइसी खराब हो सकता है और फ्रेंज मैंने यहापर एक क्यापासिटर करनेट क्या हूँ देखिए कितना वोल्ट कितना वैलू का है यह पर देखिए बारीटी इन पूट कर जो प्लास है वहाँ पर कर देना है ये जो नेकेट्व है यहाँ पर कर देना है बिल्कुल एसी टाइप अगिय जहाँ एच सोटीड से आया है सो मैं इसको कशिट एलिक कर देता हूं देखिए फ्रेंस मैंने शॉल्टरेंग कर दिया यह फ्रेंस हमारा ब्लूटूट सिस्टेम है और मैंने यहाँ पर एक छोटा ब्लूटूथ मोडियूल यूज़ किया हूँ और इस ब्लूटूथ मोडियूल को चलने के लिए जरूत होता है 5 वोल्ट और हमारी एम्प्रिफिय मोडियूल की फाइब पर षुर्ण कर देना है और यह घ्रांट को ग्रांट पर शुन्टर睨 कर देना है ठीक है यह सब्सक्राइब कर लेना है आपको और यह तीन है फ्रेंस हमारी audio output के लिए थिक है और मीडिल वह पॉइंट हमारा ग्राउंट audio output ग्रांट और इस ग्रांट और हम्हेरा एक ही होटा है यह आपस में। होता है व्ला हमारा एंपूट के लिए है और यह हमारा एंपूट और होता है उड़ी राइट ओफ यह राइट आउट ठीक है इसको अब हम को सुल्टर कर देना है देखिए का सुल्टर करना है आपको एसा सुल्टर कर देना है और हमारा यह जो तीन तर है यह हमारा बेज बूस्टर सरकिट का है ये लाल वाला output है कहला वाला हमारा input ground है और ये वाला input है ठीक है इन पुट है और इस काला वाला ground होता है इस ground को मैं ground पर soldering कर दूँँगा amplifier के ground पर जो मैंने soldering कर दिया और इस जो लाल वाला है तो ये output का है और इस output को मैं नीचे एक कैपासिटर है 10μF का वहाँ पर सोल्टरेंग कर दूँगा राइट साइट पर है यह सो मैंने सोल्टरेंग कर दिया ठीक है देख सकते हो हूँ मैंने कहां सोल्टरेंग किया और यह जो वतार है यह हमारा इनपूट के लिए तो हमको ब्लुटूट मॉड्यूल की आर आउट या फिरल आउट पर सोल्टरेंग कर दे रहा है वह कि अ कि सब्सक्राइग कर देख सकते हैं कि यह कि हो जाएगा समुफर आउट्पुट यह दोनों तार फ्रेंस हमारा हांड़ेट के पॉट्रोंशुमीटर का है जो वोल्यूम के लिए मैंने यूज किया था वह वाला और इस दोनों तार से मैं एक तार को भ्लुटुत मॉड्यूल पर सोल्टरेंग कर दुँगा भ्लुटुद मॉड्यूल पर जो दूसरा पॉइंट खाली है एALLY या फिर आर वहाँ पर सोल्डर कर दूँगा आपसर्षोंदा कर दिया अभी यह फ्रेंस आउट्पुट हो गया विथ बॉलियूम इसको फ्रेंस दूसरी 10μF capacitor पर solter करते ना है नीचे यह एक और capacitor है 10μF का अब इस amplifier का video देखोगे तो clear हो जाओगे सारा connection ठीक है यह subwoofer का दो तार है इस subwoofer हमको इस side पर soltering करते ना है इस side पर दो terminal है अब amplifier का video जब देखोगे तब clear हो जाओगे कौन सा connection किसलिए है ठीक है मैंने subwoofer connect कर दिया और इन दोनों point पर sound speaker को connect करना पड़ेगा सो मैं sound speaker को भी connect कर देता हूँ तार short हो गया था चोटा पर गया था ओके मैं connect कर देता हूँ ओके फ्रेंस सारा connection हो चुका है अब देख सकते हो मैंने सारा connection कर लिया और फ्रेंस देखिए मैंने मैंने जो ICM उस IC पर मैंने glue gun दे दिया था बाद में और भी देना पड़ेगा तो यह आपको ऐसे अच्छे से एकदम प्लस्टर कर देना है आई सी पर ताकि दुबारा ना चूटे अब हमाना जो नीचे का sheet है इसको भी यहाँ पर बिठा लेना है अच्छे से एकदम सुपर glue से प्लस्टर कर देना है सो मैं प्लस्टर कर दूँगा सुपर glue से ओके मैंने प्लस्टर कर दिया था देखे फ्रेंस मैं आपको ज़रा जूम करके दिखाता हूं देखे मैंने एकदम अच्छे से प्लस्टर कर दिया था एकदम टाइटली ताकि यह दुबारा ना चूटे आपको भी ऐसे प्लस्टर कर लेना है को कि हमारा ये दो होल्डर है यहाँ पर दो भी यूज़ कर सकते हूँ एक भी यूज़ कर सकते हुए इस हीट सिंग को एकदम बाटी की साथ करने के लिए प्रीकें अधाश कर दूंगा बाटी की साथ अच्छे सब दुने लेना है ताकि हिले डूलेना हिले डूलेगा तो एक दम नॉइस आ जाएगा खराब हो जाएगा पुरा ओके और फ्रेंस यह एक नरम फॉर्म है अब यह पर ऐसी फॉर्म यूज करना ताकि हमारा हीट सिंग हिले डूलेना एक दम बॉड़ी की साथ चिप कर रहे हैं और क्वेशन अब कर दोंगा इस नहीं हिले डूलेगा और नहीं जो वायर है हमारा सारी वायर पर मैंने हाट ग्लू दे दिया था अच्छे से ग्णू इसको सेटल कर दिया है अब हिले डूलेगा भी नहीं जितना भी अंदर तुफान भी हो जाए तो यह चुटएगा आपको से इसको ग्लू से एकदम चिपका देना है ठीक है अब इसको अच्छे से नहीं चिपका होगे तो बाद में खूल जाएगा और यह कंप्रीट है फ्रेंस हमारा प्लू टूटी स्पिकर अब जस्ट पीछे की साइट की जो प्लास्टिक है उसको यहाँ पर बिठा लेना है प्लास्टिक है इसको यहाँ पर अटच कर देना है और फ्रेंस इसको आपको प्लास्टर नहीं करना है इसको जस्ट आपको सुपर ग्लू से चिपका ना है अच्छे से इसको प्लास्टर करोगे तो आप भविशवे इसको नहीं खूल पाओगे नहीं तो इसको तोड़ना स्मूद नहीं हुआ है कुछ इस्सा बाहर है अब देख सकते हो बहुत गंदा नहीं है इसको देखने में अभी तक है कट जासे आपको हुष साइट को कट करना पड़ेगा अच्य तो देखिए फ्रेंस मैंने इसको कट करके और सेंट पेपर से एकदम घिसके स्मूथ कर दिया हूँ अब दिखने में काफी अच्छा लग रहा है देख सकते हो आप साइट बहुत अच्छे से यह चमक रहा है आप चाहो तो यह आपर कुछ कलर रोलर कर सकते हो ठीए मैंने कलर लगा लेना है और इसको मैंने खरीदा नहीं बना लिया था और इन दोंहों को मैं आप सामने के और लगा दूँगा पर ओके फ्रेंस मैंने लगा दिया देख सकते हो आप हमारा पुरा कम्प्लीट है ब्लोटूथ स्पीकर और यह पावर अनॉफ के लिए हैं और यहाँ पर हमको बारा भूल्ट इन्पूट देना है यहाँ पर अपर अपर ट्रांस्फोर्मर कुछ भी यूज कर सकते हो बारा भूल अब प्रेंस अब को एक फोन लेना पड़ेगा और बूट से कर ले ना पड़ेगा अब कर लिए और यह वोल्यों के लिए नीचे वाला बेस वाला वोल्यों के लिए झाल झाल कर दो कर दो कर दो है विद पसंदना है वही वीडियो पसंदना है तो वीडियो पे एक लाइक जोड़ सबस्रीप करके हमारी साथ जूट जाईएगा फ्रेंज आज के लिए इतना ही फिरिम नहीं किसी और वीडियो में तब तक के लिए बाई एंड टेक क्यार